दूर्गार शाला में आपका स्वागत हैं देखे फ्रेंड्स आज मैं यह दो कलर केक फ्रोग बना कर लेकर आई हूँ यह फ्रेंड्स मैंने यहां से स्टार्ट की है पहले यहां से फंदे डाल कर मैंने यह निचे का पार्ट पहले बनाया है और उपर का पार्ट मैंने फिर दुबारा यहां से फंदे उठा कर उपर का पार्ट बनाया है इसको फ्रेंड्स मैंने इसके लंबाई बनाई है लंबाई बनाई है बोडर से लेकर थखत the cały lets हमारा इस एठारा इंश का हमारा धे फे रोग बना है और इसकी चोली कि 12 इंश की मेने इसकी चोली की चुड़ाई बनाई है और इसमें friends मैंने दोनों तरफ से आगे भी और देखे पिछे की साइड भी बिल्कुल सेम दोनों एक ही जैसी चीज मैंने इसमें बनाई है इसको स्टार्ट करने के लिए friends मैंने यहां से 51 फंदे डालने हैं आयए it is again करते हैं इसे बनाने के लिए फ्रेंड सामने ये 71 फंदे डालने हैं 71 फंदे डालने के बाद अब हम इस पर अपना बोडर बनाएंगे इसके लिए हम एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा ये वाला बोडर हम इस पर बनाएंगे देखे, यह सिता, फिर एक फंदा उल्टा, इसी तरीके से बनाते हैं, हम यह अपनी स्लाई पूरी कम्प्लीट करेंगे, एक सिता, एक उल्टा, यह स्लाई हमने पूरी निकार ली है, एक फंदा सिता, और एक फंदा उल्टा, लाष्ट का फंदा हमारा, इसमें यह सिता फंद आया है लाश्ट में हमारा अब हम इसको उल्टी साइड से जो फंदा हमारा इधर से सिद्धा आया है इसको हम उल्टा बुनेंगे और जो फंदा हमारा सिद्धा है उसे हम सिद्धा बुनेंगे ये फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है इसे हम उल्टा बुनेंगे दागा पि दूसरी स्टार्ट की है इसके एलावा हमने आठ सलाईयां और अपनी इसी तरह से इस बोडर की बनानी है यह देखिए हमने अपना बोडर बना लिया है इसमें मैंने दस लाईयां निकाली है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और एक यह दस दस लाईयां निकालने के आप इसके ऊपर इसा में हने अपना दूसरा यहांस जाइन कर Лिया है अब हम यह से एक सलाहिज जाईयां निकालेंगे और इस धॉफचे को चुट करने के बाद अब हम यहांसे आपना जोइन एस क्थ葉 निकालते हुए इस हम एक स्लाइब पूरी अपनी आई से सिध्धे वाडि निकाल लेगे कर यह स्लाई हम मैं आई सिद्धे वाड़ी निकालते हुए आना इसे ऐसे से कंप्लेट करेंगे इसलाई हमने अपनी पूरी सिध्धी निकाल ली है अब हम इसकी उल्टी साइड आ गए हैं और उल्टी साइड से पूरी सलाई हम इसे उल्टे वाली आग्गे से बनाते हुए पूरी सलाई इस तरीके से हम ये निकाल लेंगे अब ये देखे फ्रेंड्स ये सलाई हमने उल्टी भी निकाल ली है अब इसके उपर हम अपना पैटन स्टार्ट करेंगे इसके लिए सबसे पहले हम 5 फंदे अपने उल्टे बनाएंगे 1, 2, 3, 4, और एक ये 5 5 फंदे उल्टे बनाएगर दागा पीछे करेंगे 6 फंदे सीधे बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 फंदे हमने सीधे बना दिये हैं अब आगे दागा करेंगे 5 फंदे उल्टे बनाएंगे 3, 4, 5 फिर 6 फंदे सीधे बनाएंगे 2, 3, 4, 5, और एक 6 इसी तरह से फ्रेंड्स हम अपनी ये सलाई पूरी निकार लेंगे 5 फंदे 6 सीधे 5 फंदे 6 सीधे बनाते हुए हमने अपनी ये पूरी सलाई बना ली है इसमें हमने 5 फंदे 6 सीधे 5 फंदे 6 सीधे का हमने इसमें ये पैटन बनाया है अब हम इसकी उल्टी साइड है, उल्टी साइड से अब हम अपने पूरी सलाई उल्टी उल्टी ही निकलेगे, इसमें हमारी हर बार उल्टी सलाई उल्टी उल्टी ही निकलेगी, सारे फंदे हम इस तरह से अपने फंदे बना देंगे, उल्टी सलाई निकालकर सिधी साइड बनाएंगे पांच उल्टे छे सिद्धे 5 उल्टे छे सिद्धे ऐसे ही आम इस सलाइगे फिर उल्टी उल्टी निकालेंगे पांच फंदे हम यह उल्टे बनाएंगे इसे फिर दागा पीछे करेंगे छे सिधे बना देंगे फिर दागा आगे करेंगे 5 फंदे इसी तरीके से बनाते हुए फ्रेंड्स हम अपने ये सिलाई भी कंप्लिट करेंगे और उल्टी सलाई भी हम निकाल लेंगे यह देखे फ्रेंट्स हमने अपनी दोनों सलाई निकाल ली है यह हमारा चार सलाई का पैटन हो गया है जो हमने यह पैटन डाला है दो सलाई इसमें निकली थी दो सलाई इसमें अब हमारी पैटन की पांचवी बढ़ाएंगे पहले इसमें से हम उल्टा फंदा बुनेंगे पिर दागा पिछे करके इसी फंदे मिए से पिछे की साहीड से एक फंदा हुगा हम ऐसे बना लेंगे अब जो हमारे आग गयी है छे फंदे सिद्ध हैं इसमें हम केबल का पैटन डालेंगे पहले हम पिछे के तीन फंदों को अपनी सिलाई पर ऐसे डाल लेंगे पिछे के तीन फंदे और फिर हम इन छे फंदों को ऐसे सिलाई से बाहर निकाल लेंगे दिखिए ऐसे अब हम इसी सिलाई में जो मारे अग्ये वड़े कंदे हैं हम उसी सिलाई में डाल लेंगे आपने फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो तीन चारो पसेत है cut banana द Hey değil एक फंदा इसी में से उल्टा बना लेंगे, दागा पीछे करेंगे, इसी फंदे के पिछे की साइड से एक फंदा में से और बना लेंगे, फिर दागा पिछे ही रहने देंगे, अब दुबारा से यहाँ पर हम अपनी केबल बनाएंगे, तीन फंदे पिछे के हम पहले अपन हम तर नावा पिछ गणकर आइक ठीन करता कि भी कि इसलाइघे से यहीं दालेंगे और फिर colder को यहीं हम त्रश। नाक्रमी के त्राक्स हम फैए ईसलाइट topics जुबमाइसे तर कुराओ मैं हमिए और यहीं लिए बनाएंगे देखेट इस तरीक्याओ नहीं है अब हम इस सलाई में पूरी में ऐसे ही अपना डिजैन डालेंगे हम डिजैन डालते हुए हर एक जो हमारे ये उल्टे फंदे है इसके पांच में फंदे परामे एक फंदा बढ़ाएंगे देखे हमने यहां स्टार्टिंग में भी बढ़ाया यहां भी बढ़ाया है और इसके यहां पर बढ़ाएंगे यहां पर भी और यहां पर भी यहां भी जहां भी हमारे पांच फंदे हैं वहीं परामेक के फंदा बढ़ाते हुए अपना ये जैन डालेंगे है कि भी जिएंगे हैं अब हम लाश्ट के ज में पांच फंदे उल्टे हैं यहां पर आए हैं इसमें से हम तीन फंदे पहले अपने उल्टे बना लेंगे उसके लिए के जो देखिए के हमारे दो फेंदे हैं दूसरे फिंदे पर एक फंदा इसमें से उल्टा बनाएंगे दागह पिछह लेंगे पीछे की साइड से बढ़ा रहें पर यहीं कि लेका लेंगे अंगे , इसी तरिके से हम आपनी पूरी इना लेंगे हमने अपनी उल्टी स्लाई पूरी निकाल ली है अब हम इसकी सिद्धी साइड है सिद्धी साइड में अब हम अपनी जैसे हमने यहाँ पर अपनी चार स्लाईया निकाल ली दी ऐसे हम यहाँ पर भी निकाल लेंगे यहाँ पर अब हमारे उल्टे फंदे 6 हो जेंगे क्योंकि हमने पिछली स्लाई में एक फंदा बढ़ाया था एक, दो, तीन, चर, पांच, और एक ये 6 दागा पीछे करेंगे ये 6 फंदे हमारे ऐसे सिद्धे ही बनेंगे ऐसे हम ये 5 फंदे सिद्धे बनाएंगे एक दड़ा छेंड़ाया अपने अपने इल्टे बनाएंगे इसे तरीके से फ्रेंस हम अपनी य स्लाई भी निकाल लेंगे फिर एक लूटाल निकाल लिए कद्धे एक श्लाई त्रेंगे हम तोर्ट ₑ •ॽ 7-21 और ऐस दोठीई हमारी स्रव में निकली अब हम अपनी पांच मीस्त लाई पर हैं और हमारी चाटी चलाई है एक बढने जो इसे केबल बनाने के बाद अब लिटे संग है यह चार हो गई है अब हम च्च oldest लाई हैं इसमें फ्रेंट्स हर बार हम जब अपनी ये केबल बनाएंगे तो हम यहां पर फंदा बढ़ाएंगे देखे पहले हम पांच फंदे अपने बना लेंगे दो ती चार और इके पांच अब हमारा ये छटा फंदा है इसको हम ऐसे उल्टा बनाएंगे फिर इसके पिछे से इसी फंदे में से एक फंदा और बना लेंगे अब हम अपनी इसकी केबल बनाएंगे इसी तरीके से फ्रेंड्स हम अपनी जब दी हम केबल बनाएंगे केबल कि बढ़िए वड़ी सलाइ में हम यहाँ पर अपना एक एक फंदा हर पां जोलते फंदे है वहाँ पर एक फंदा लाश्ट के फंदे पर बढ आएंगे जैसे मैं अपने पर डाली है अम हम अपनी केबल बनाएंगे कि दीन फंदें पीच्छे के हम सलाही से वार निकाल लेंगे अग्य बार च्पटšeगों दोज से दाय Meadbuild लेंगे फिर इन फंदो उसी टोजह में दुबारा से डाल लेंगे अब हम कि मीक्टोगी को सिद्धा बनाएंगे इस तरीके से फिर हम अपने उल्टे फंदे बनाएंगे एक दो तीन चार और एक ये पांच छटे फंदे पर हम उल्टा फंदा बनाकर इसी फंदे के पिछे की साइड से एक फंदा बढ़ाएंगे इसी तरीके से friends हम अपना ये pattern बनाते हुए जाएंगे हर छटी सलाई में हम फंदा बढ़ाएंगे चार सलाई बीच में हम सेम निकालेंगे उल्टे फंदे हमारे बढ़ते हुए जाएंगे पहले हमारे 5 ते फिर 6 हुए अब हम फंदा बढ़ा रहे हैं तो यहाँ पर हमारे साथ हो जाएंगे और हम अपने केबल छटी सलाई में डालेंगे इसी तरीके से friends हम अपने pattern बनाते हुए 8 केबल हम अपनी ये बना लेंगे 1, 2, 2 केबल हमारी अब बन जाएगी इसके बाद हम 6 केबल और अपनी इसी तरीके से बनाएंगे देखे friends हमने अपनी इसकी लंबाई ये बना ली है इसमें हमने 8 ये केबल डाली है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और एक ये 8 8 केबल हमने इसकी डाली है और हर छटी सलाई में फंदा बढ़ाते हुए ये हमारे यहाँ पर 13 फंदे हो गए है जो हमारे उल्टे फंदे हैं सारे हर जगा हमारे 13 फंदे हो गए है अब हम इस पर अपना फ्रेंस दूसरा पैटन स्टार्ट करेंगे उसके लिए देखे अब जो हमारे ये उल्टे फंदे है ये हम 13 फंदे ही रखेंगे इल्टा ही बनाएंगे यह दी controll हो आ पीछे करेंगे और जो हमारे यह छे पंदे सीध्ड़े इसमें तीन प्रइञा सीद्धी बनाईगे इससे प्रइम संधी अब यहांपर हम एक जाली दानेंगे और सीद्धा डॉ सिहें ग जहीतर है इसे आगे दागा करेंगे और यहां पर हम एक करेंगे घीर साफ़े में दानें है इन में हमने कोई फंदे की बढ़ाई नेगर नहीं है आपर दीखिए ऐसे हम यह कि फंदे अपने बना लिए हैं इस तरीके से अब हम दुबारा से दागा पीछे करेंगे फिर हम इन सिद्ध फंदों पर हैं इसमें से तीन फंदे अपने ऐसे सिद्ध बनाएंगे और बीच में यहां पर हम एक जाली डालेंगे फिर हम तीन फंदे सिद्ध बनाएंगे जाली डालते हुए ऐसे ही फ्रेंड्स हम अपने यह पूरी सलाई निकाल लेंगे और उल्टी सलाई निकाल लेंगे यह देखिए हमने अपने यह सलाई पूरी ऐसे क वहां तक हमारी ये उल्टी स्लाई उल्टी उल्टी ही चलेगी जो हमने जाली वाला फंदा बनाया है उसे भी हम उल्टा ही बना देंगे इस तरीके से ये उल्टे फंदे बना दिये हैं और जो ये जाली वाला फंदा बनाया था इसे भी हम यहां पर ऐसे उल्टा ही बना दें पूरी सलाइ इसी तरीके से हम ये बनाएंगे पुष्ञ हम पसे सिद्र waste कराता हैं जो हमारे तेरस उल्टे बनाएंगे ठीड़ा हम इसी तरह से उल्टे बनाएंगे french है था इस पंदे के तरफ जाली हो गई एक और बीच के फंदे अवा मैं जल्टेशी और या करी हुए यह सलाई कम्प्लीट करेंगे देखिए अब हमने यह बीच के फंदे बना लिए हैं यहां पर भी हम अपने तीन फंदे सीधे बनाएंगे फिर जो हमारा बीच वड़ा फंदा है इसकी दुन्नों तरफ हम है के जानी डालेंगे इधर भी और इधर भी देखिए ऐसे फि दुबारा ऐसे ही बनाएंगे अपने उल्टे बना लेंगे हम यह तेरा फंदे देखिए तेरा फंदे बनाने के बाद हम तागा पीछे करेंगे अपने यह तीन फंदे अब हम सीधे बनाएंगे और जो फंदा हमने एक जाली से बढ़ाया था इसे भी हम इधर की साइड और हमारे सिद्दे बना लेंगे इस तरीके से ऐसे ही यह चाली प्न किती दूशरी मैं ने यह बनाई है इसी तरीके से हम शे जाली और बना लेंगे और जो हमारे सिद्दे Suso साइड फंदेए बढ़तें सुरह बीच वाड़े फंदेदे बनैजा देख आप आठ जालियां नाल हेएं ताट फंदे मेरे इधर की साइड बढ़ गया और आँ फंदे मेरे इधर बढ़ गया है देखें एक दो तीन चार पान छे साथ और एक यह आठ जालिया डालने के बाद अब मैंने फंदे इसमें फ्रेंड्स मेरे सिरफ इन में बढ़ाएए मैंने सारे जहांपर हमने यह डिज जो हमारे ये तेना तेना फंदे हैं इन्हें हम ऐसे उल्टा ही बना लेंगे इस तरीके से मैंने ये तेना फंदे उल्टे बना लिए अब दागा पीछे करके जो हमारे ये बीच के फंदे हैं ये न्हें हमारे तेईस कर दो को हम ऐसे ie ही बनाते अब हम कोई भी जाली न ही डालेंगे कोई भी फंदा कहीं पर गुनी बढ़ाएंगे को आप किma सारे फंदे मेरे से सीद्धे बनावगी हूं अब जो हमारा बीच वाला फंद है इसे भी ऐसे सिध्दही बना लूटे अब जाड़ी नी डाल लूँगे कही बर भी देखे ऐसे ऐसे मनने ये सारे तेईस फंदे जो हमारे हैं यह सिद्धे ही बना लिए हैं और स्टाइटिंग के उल्टे फंदे हमने यह उल्टे बनाए हैं अब आग्गे भी मैं ऐसे करूंगे उल्टे फंदे उल्टे और सिद्धे फंदे ऐसे बनाकर पूरी सलाई निकाल लोगे यह देखे, हमने अपनी पूरी सलाई यह निकाल ली है, अब हम इसकी उल्टी तरफ है, उल्टी तरफ से हम इसमें पूरी सलाई अपनी ऐसे उल्टी वाली ही बनाएंगे, देखे ऐसे, हम अपनी यह पूरी सलाई इसी तरीके से निकाल लेंगे, और यह सलाई हमारी दूसरी ह साइ मैंने निकाल लिए मैंने अभी स्टार्ट किया Пр ini तरह से हम आट 10 लाइया और निकाल लेगे एक शिद्धी तरफ से एक उल्ट से उल्टी तरफ से खीडिलानि है और उल्टे तरफ से سलाहिन निकाले इसी तरह बनाते हुए इसके इलावा हम 8 सलाईयां और अपनी इसी तरह से निकाल लेंगे यह देखी फ्रेंट्स हमने अपनी यह 10 सलाईयां निकाल ली है हमने उल्टे पर उल्टा बनाया सीधी साई से और सीधे पर सीधा बनाया है और उल्टी सलाई पूरी उल्टे उल्टे निकाल ली है इस तरीके से हमने बनाते हुए अपनी दस लाइया निकाल ली है अब फ्रेंट्स हम इसमें देखिए यहां से हम काउंट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो और एक यह दस दस लाइया निकालने के बाद आब हम इसमें अब दूसरा कलर जवाइन करेंगे देखिए मैंने यह जो उपर बॉर्डर बनाया जिस कलर का वही मैंने यहां पर लिया है यहां पर भी हम अपना बॉर्डर बनाएंगे इसके लिए फ्रेंट्स अब हम इस कलर से देखे ऐसे सिद्धी बुनते हुए पूरी सिलाई हम यह ऐसे सिद्धी वाली निकाल देंगे यह सिलाई पूरी हम ऐसे ही बनाएंगे यह सिलाई हमने पूरी सिद्धी निकाल दी है अब हम इसकी उल्टी साइड आगे हैं उल्टी साइड से भी फ्रेंड्स अब हम इसकी सलाई पूरी ऐसे सिद्धे वाली ही निकाल लेंगे इस तरीके से हम बनाते हुए फ्रेंड्स ये सलाई अपनी पूरी करेंगे ऐसे ही सिद्धी सिद्धी एक सलाई हमने निकाल ली है दूसरी हम निकाल रहे हैं इसी तरह से हम 6 बेसालाईयां, और फ्रैंट को सिधी शिदी निकाल लेंगे, यानि के हम सिधी साइड अपनी 4 रो बनाएंगे उसके लिए हमारी हे निछे ऑट पोड्र को सिधी शिदी निकाले मेंगे, हम ये हम ये 8 रोख बनाली है ऩाइड हो 20 refreshed क्योंकि हमारे देखिए यहां पर भी फंदे बड़े हैं और इसमें भी फंदे बड़े हैं इससे हमारे नीचे यह फंदे 229 हो गए हैं अब हम इन सब फंदों को बंद करेंगे एक फंदा सिद्धा बुनेंगे फिर दूसरा फंदा सिद्धा बुनेंगे इसको हम ऐसे उतारेंगे एक दूसरे के उपर से फिर एक फंदा और बुनेंगे ऐसे हम इन फंदों को बंद करते हुए फ्रेंट्स हम लाश्ट तक के अपने सारे फंदे ये बंद कर देंगे बिलक बूकर प्रण करें अपने के इसे हम के एसे बंच बन आए अब हम इसके बंपर बना इसके वोट नाय उपर का बनाएंगे इसके लिए फ्रेंड ग्रया प्रसानी में अमात यदो आपाट है इस 가장 इसमें हमने 71 फंदे डाल ले थे अब हम यहां से 71 फंदे उठाएंगे लिखी जो आमारा अब ये पहला फंदा है इस फंदे के अंदर से हम ऐसे तली को डालते हुए एक मंदा ऐसे बनाएंगे फिर अगले वड़े फंदे में से एक फंदा बनाएंगे हर एक फंदे में से हमने फंदा उठाना है क्योंकि हमने यह 71 फंदे ही यहाँ पर लेने हैं इसलिए हम हर एक फंदे में से एक एक फंदा उठाते हुए औlor अपने यह 71 फंदे उठा लेंगे है अशी हम क्यों हमें यहां से लेकर यहां तक कहां यह फंदे उठाएंगे यह दिके फ्रेंट्स हमने अपने Buffaloοι ूठा लिए है यह फंदे उठाने के बाद आब हम एक चलाहिये अपनी उल्टी निकाल लेंगे कि अब हम इस तरह के से अपनी ये पूरी सलाई निकार लेंगे हम ये सलाई ऐसे ही बनाएंगे ये देखिए हमने पूरी सलाई उल्टी निकार लिया है और अब हम इसकी सिद्धी साइड है ये हमारा निच्छे दापाट बना है अब हम इसके उपर चोली का पार्ट बनाएंगे फ्रेंड जो हमने ये फंदे उठाए है अब हम इसमें अपना ये वाड़ा कलर लगाएंगे दूसरा यहां से हम दागे को लगाते हुए एक सलाई फ्रेंड सापने पूरी इस कलर से हम ये सिद्धी सलाई निकाल देंगे इस तरीके से हम ये पूरी सलाई निकाल लेंगे यह सलाई निकाल कर अब हम इसके उल्टी साइड है और उल्टी साइड से पूरी हम सलाई अपने आसे उल्टी वाली बनाएंगे ऐसे हम ये पूरी सलाई निकाल लेंगे ये देखे फ्रेंट्स निचे हमने दो सलाईया अपनी ये डार ग्रेंग की निकाल ली है इसके ओपर दो सलाईया हमारी ये लाइट ग्रेंग की हो गया है इसमें एक सलाई में हमने फंदे उठाए थे और एक हमने उल्टी निकाली थी, अब इसके उपर हम दो सलाईया फिर अपने गरीन कलर की निकालेंगे, जो हमारा ये डाक कलर का है, इसकी दो सलाई निकालेंगे, ऐसे एक सलाई सिधी और एक सलाई उल्टी, ऐसे ही फिर उपर ह निकालते हुए, दो सलाई डाक की, दो सलाई ग्रीन की, लाइट और दो सलाई डाक, ऐसे ही निकालते हुए, फ्रेंड्स हम अपनी चोली की लंबाई पूरी करेंगे, यह देखे फ्रेंड्स हमने अपनी चोली की लंबाई पूरी कर ली है, इसमें मैंने नाइन लाइन ये डा बोडर बनाएंगे जैसे हमने यह निच्छे बनाया है ऐसे हम यहाँ पर बनाएंगे हम यहाँ पर डा ग्रीन का बनाएंगे पूरी सलाई फ्रेंड्स हम ऐसे अपनी यह डा ग्रीन वाली बना लेंगे यह सलाई हमने पूरी सिद्धी निकाल लिया है अब हम इसके उल्टी साइड है और उल्टी साइड से भी फ्रेंड्स हम इसकी पूरी आसे सिद्धे वाली सलाई ही बनाएंगे इस त्वीके से हम ये सलाई भी अपनी निकाल लेंगे हमने एक सलाई निकाल लिया दूसरे स्टार्ट की है इस से अलग हम चार सलाई और अपनी ये सिधी सिधी निकाल लेंगे यानि कि हम इधर अपनी ये तीन रो बनाएंगे यह देखे फ्रेंड्स हमने अपनी 6 लाईया सिधी सिधी निकाल लिया इससे हमारी यह तीन रोग बन गई है अब हम इधर से मोड़े की गटाई करेंगे इसके लिए फ्रेंड्स हम 10 फंदे यहाँ पर गटाएंगे की एक दो तेन चार पाच छे साथ आहाट नो दस अब एक फंदा हो रहाँ हम यहाँ पर गटाएंगे देखे हमने यह ग्यारा फंदों की यहाँ पर यह गटाई ऎकी है अब हम 10 फंदें पटी के बनाएंगे एक हमारे तीन हो गटाए क्योंकि एसी friends इदर से भी हम 11 फंदे बोड़े की गटाएके और 10 फंदे पटटी के छोड़ कर बीच के फंदें हम सारे बंद करेंगे, इदर से हम ये 20 फंदें छोड़ देंगे, इन्हें भी फिलान हम इदर ऐसे ही छोड़ देंगे, और देखे आग्गे से बुनेंगे एक दो और बीच के फंदे ऐसे करके हम इक के करके गटा देंगे इस तरीके से हम यह बीच के फंदे अपने गटाएंगे इधर से 21 फंदे छोड़कर बीच के सारे बंद करेंगे हमने बीच केкого आपने बीच के 29 फंदे बने बना ली है अब हम हम यह अतिक पूरी अग्वेझ के सारी फंदे अपनी इसे इसे इसाओ बना दें मैं पूरे फंदे हम ऐसे भी बनाएं गैं इससलाई पूरी शिद्धी निकाल दिया, आपने जो हमारे ही हैं पर 11 मार 12 की गटाई करेंगे 12 इतर दिया, फिर एक और उर उतर दिया इसी त्रीके से हम यहां पर ये अपने 11 फंदे गटादेंगे और 10 फंदे हमारे इदर बचए हैं 11 फंदों की यहां से गठाई कर दी है अब यहाँ पर हमारे टोटल यह 10 फंदे इधर बचेए हैं इन 10 फंदों से फ्रैंस हम अपने स्टैप मनाएंगे ऐसे हम दोनों साइड से सिधा सीध़ बनाएंगे इन 10 फंदों को ही इस तरीके से हम यह पूरी सलाई अपनी जो हमारे दस फंदे हैं इन्हें हम इस तरीके से सीधा बना देंगे फिर यहीं से हम वापसी सलाई को मोड़ते हुए दिखिए इन फंदों को ही अम दुबारा इधर से सीधा बनाएंगे जैसे हम अपने यह बनाया है ऐसे यह पत्टी हिवा आपनी यह बनाएंगे यानी के हमारी सीधिन रो सोरा रो हम अपनी यह बनाएंगे इस तरीके से देखिए, एक रो हमारी ये बन गी है, इससे अलग हम 15 रो अपनिया ऐसे बनाते हुए, दोनों तरव से सिधी सिधी हम अपने ये स्टैप बना लेते हैं, ऐसे हम ये स्टैप बनांगे, फिर ऐसे हम इदरबाली स्टैप भी बनाएंगे यह देखे फ्रेंड्स हमने अपनी स्टेप बना लिया है मैंने यह 16 रो बनाई है अब हम इसक में दागा थोड़ा लंबा सा काटेंगे और इधर की साइड की स्टेप अब हम बनाएंगे अब हम इधर से दागा जोईन करेंगे अपना पहले फंदे में से स्लाइड डालते हु देखे हम दागा लेंगे और इसके अंदर से ऐसे बनाते हुए अब हम इसको ऐसे अब बनाएंगे जैसे स्टेप हमने इधर बनाई है ऐसे हम इधर भी अपने दोनों साइड से सीधा सीधा बनाते हुए बना लेंगे हमने दूसरी तरफ से अपनी यह स्टेप बना ली है अब हम बिल्कुल सेम ऐसा ही एक और पीस बना लिया है अब हम इन दोनों पीसों को आपस में जोईन करेंगे इसके लिए देखिए हम जैसे हमारे यह यह पीस है इसके उपर हम अपना दूसरा पीस है ऐसे रखेंगे शिद्धा पीस हमारा दोनों बीच में आना चाहिए और उल्टे पीस हमारे बाहर की साइड हो और देखिए यहां से हम इन पकड़ते हुए दोनों को आपस में इनके आपस में हम जो मने स्टैप बनाई है इनको आपस में हम ऐसे जॉइन करेंगे देखे एक फंदा हम आग्ये वाली सलाई में से लेंगे और एक फंदा पिछे वाली सलाई में से लेते हुए दो फंदों का एक करेंगे फिर हम दुबारा से ऐसे ही एक एक फंदा दोनों सलाई में से लेंगे और इने आपस में यहाँ पर हम जोईन कर देंगे इसी तरीके से friends हम अपने यह फंदे भी जोईन कर लेंगे और हम इधर वड़े फंदे भी आपने दोनों जो हमारी यह step है इनके भी हम जोईन कर लेंगे देखी step हमने जोईन कर दिया है और जो हमारा यह दागा है इसे अब हम जहां से हमने जोईन किये यहां से ऐसे एक दागा उठाएंगे और इसके अंदर से इसको ऐसे लेते हुए हम अंदर की side इसको खींच लेंगे दागे को कि इस तरीके से हम दोनों दागे को इधर लेकर आएंगे यह देखिए ऐसे अब हम एक बार और ऐसे ही करेंगे अब हम दोनों दागे को इसके बीच में से निकाल देंगे ताकि हमारा यहां पर पका हो जाए देखिए इस तरीके से अब हम जो हमारे एक्ष्टा दागा इसे हम कट कर देंगे ऐसे हम अपना दूसरी तरफ का भी कर लेंगे अब हम इसकी सिलाई करेंगे देखिए दोनों के आपस में हम पकड़ते हुए दोनों पीस को ऐसे निच्चे से लेकर उपर तक यहां तक निच्चे से जहां तक हमने मुड़े की गटाई की हम वहां तक हम इसकी दोनों साइड से सिलाई करेंगे इधर से भी और इधर से भी यह देखिए हमने अपने दोनों पीस आपस में पकड़ लिये हैं और हमारा यह जो इससा है इसे हम यहांसे सिलाई करेंगे निच्चे से देखिए हमारा यह डाग रंग का है इसलिए हमने यह यहांसे डाग रंग की ही सिलाई करेंगे सुए में डागादालते हुए हम ऐसे इसको सीलते हुए जहां तक हमारा डाक रंग का डाग है वहां तक हम इसकी सीलाई करेंगे इसको यहाँ पर इन डागों के साथ पका करेंगे ऐसे और अब हम आगे की सिलाई अपनी इस कलर के दागे से परेंगे देखे हमने लाइट कलर का दागा सुई में डाल लिया है अब हम इसको ऐसे डालते हुए और यहां पर लाकर इन दागों से हम इस दागे को जोईन कर देंगे जो हमारी यह पहले वड़े दागे हैं इनसे हम इसको जोईन करेंगे ऐसे और जो हमारी थोड़े से एक्स्ट्रा दागे हैं बड़े बड़े इनको हम काट देंगे अब हम इसकी अपर यह जो हमारा लाइट कलर का पोर्शन है इसको हम यहां तक सिलाई करेंगे हम इन जगों पर लगाने के लिए फूल बनाएंगे और इस सबसे पहले इसमें एक नोट लगाएंगे इस तरीके से देखिए ऐसे अब हम चार की चार चेन बनाएंगे एक दो तीन और एक चार अब हम पहले वड़ी चेन में से इसको जोईन करेंगे देखिए इस तरीके से अब इसके बाद हम तीन फंदों की चेन बनाएंगे एक दो और एक ये तीन अब ऐसे दागा लेकर देखिए जो हमारा इसको जोईन करने के बाद होल है इस होल के अंदर से हम ऐसे एक दागा लेंगे और उसे आगे के शार लेकर इसमें हम डबल करोशिया बना देगे ऐसे अब हम दोबारा से तीन फंदों की चेन बनाएंगे तीन फंदों की चेन बनाने के बाद आप हम यहाँ पर इसी जो हमारा होल है इसके अंदर से ये एक स्लिफ स्टिच बना देंगे देखे इसको हम इसके अंदर से यहीं से ऐसे लेते हुए और इस फंदे के अंदर से हम इसको निकाल देंगे जो हमारा ये पहला फंदा है अब इसके बाद हम दुबारा से तीन फंदों भी चेन बनाएंगे फिर हम दागा लेकर इस होल के अंदर से ही एक बार दागा लेंगे और इसे हम डबल करोसिया बनाएंगे फिर हम तीन फंदों की चेन बनाएंगे फिर हम दुबारा यहां से स्लिफ स्टिचर करेंगे इसको देखे ऐसे हम जो हमारा ये दागा है इसे भी हम इसके साथ दबाते हुए चलेगे फिर हम तीन फंदों की चेन बनाएंगे और एक दागा लेंगे फिर दुबारा से इस होल के अंदर से एक फंदा लेंगे और यहाँ पर हम डबल करोशिया बना देगे इसी तरीके से मारा यंट बाणा लिए है यह तरीके यहां पर अपनाही के श्लिप स्टीच बनाएंगे ऐसे और अब हम सी दागा थोड़ा सा ज्बास लेंगे गे हुआ देखी यह फंदा हमने थोड़ा लम्बा बना लिया है इस फंदे को अब हम बीज में से कट कर देंगे जो हमारा आफ यह फूल बनकर त्यार हो गया है इधर से हमारा फूल सिद्धा है और इदर से हमारा फूल यह उल्टा है अब हम इस दागे को फ्रेंट्स जो हमारे उल्टी साइड है इदर हम इस दागे को लेकर आएंगे देखे फ्रेंट्स एक फूल हमारा बनकर त्यार हो गया है इसी तरीके से हम अपने 11 फूल और बना लेंगे टोटल हमने यह 12 फूल बन डाली है अब हम इनको अपनी आमने प्रूप पनाई है उस पर जुआ इन 20 अब हम इसके दागे में सुन डाल ली है अब हम इसको ऐसे यहां पर रखेंगे और इस दागे को दिए जो हमारा ये बीच वला हिस्सना है यहां पर हम इसको अएसे रखेंगे और यहां से हम इस दाग고 निच्चे की साहिप निच्चे ले कर जाएंगे, यहां से इसे ले जाती हुए, अब हम इसको सूई को उपर ले कर आएंगे जो हमारी यह पत्ति यह सी बनी हुई देखें ऐसे अब हम जो हमारी इस से अग्य वाली पत्ती है उस में से सुनी को निच्चे की साइड से ऐसे हम उपर ले कर आएंगे इस त्रीके से अब हम इसी में से फिर निच्चे ले कर जाएंगे फिर हम अग्य वाली पत्ती में से उपर ले कर आएंगे उसी में से हम निच्चे ले कर जाएंगे फिर हम इस से अग्य वाली पत्ती में से ले कर आएंगे और फिर हम इसी में से निच्चे ले कर जाएंगे ऐसे करते हुए हम इसको यहाँ पर जॉइन कर देंगे पांच पत्ती जो हमारी बनी हुए अब पांचों पत्ती में से हम एक एक बार धागे को निकालते हुए इसे जॉइन करेंगे और फिर इस धागे को हम पिछे की साइड फ्रैंस पक्का कर देंगे देखे ऐसे पक्का करने के बाद अब हम इसको जो हमारा extra डग है इसको हम यहाँ पर कट करेंगे यही तरीके से फ्रेंड सामने अव्य देखिए 6 यहाँ पर लगाएंगे और 6 ही back side में लगाएंगे दोनों side में हम अपनी यह full लगा लेंगे देखिए हमने अपने ये फूल लगा दिये हैं दोनों साइड मैंने फूल लगाए हैं आगे भी और पीछे भी और हमारी ये बनकर त्यार हो गई है थैंक्यू फ्रेंड्स